Hello friends, आज पता है आपको कि ICC World Cup में पूने में इंडिया और बंगला देश का मैच हो रहा है। यह 48 में से 17 मैच है यह चल रहा है। और आज एक बाद तो आप सारे हिंदुस्तान के लोग, भारत के लोग मान लिजिए कि 25 करोड पाकिस्तानी यही मना रहे हैं कि इंडिया मेच हाज जाए। यही नहीं वो तो सारे मेचों को सुचते हैं कि इंडिया कोई मेच जीते ही ना। तो पूरे पाकिस्तानियों का तो यही इच्छा होगी कि भारत हाज है। अब यह देखना है कि रोही तेन कमपनी जो है हमारी, उनके मन की मुराद पूरी करती है क्या। और मान के चलिए 100% कि फिर आज साम को जब यह मेच खतम हो तो पाकिस्तानी रोने वाले हैं, जलने वाले हैं और जल जल के, जल भून करके मरने वाले हैं। पाकिस्तानी जल जल मरने होले, ये इंडिया को आगे बढ़ते देखने नहीं चाहते, लेकिन इतनी बुरी तरह पीटें गये हैं ये एमदाबाद में, कि आज तक उनको दर्द है, और तरह तरह के बहाने बाजी करते रहते हैं, और वो दर्द के तरह इनके खिलाडी बीमार ह हो गया है, किसी को बुखार हो गया, किसी को कुछ हो गया है, किसी के पैर में दर्द है, किसी के हाथ में दर्द है, तो ये पाकिस्तानी बड़ी उमीद लगाए हैं, भारत को 257 बंयाना है gotta 50 साउबर में और जिस तरह के हमारे खिलाड़ियों का फर्म है 208 को इमाने नहीं आपने दखा होगा कि 30.3 अवर में ही वो 92 रन बनाया था पाकिस्तान के खिलाफ तो आज तो बंगलादेश का कैप्टन जो वो उनका बॉलर है सबसे सिनियर बॉलर वो नहीं खेल रहा है तो इंडिया के लिए बढ़ा इजी है लेकिन ये पाकिस्तानियों की मन की मुराद सालियां बजाते रहें और भारत की जीत में खुस होने की कोशिस करें क्योंकि अगर भारत की जीत में दुखी होना चाते तो उनको दुखी रहना पड़ेगा पूरे वर्ड कप में पाकिस्तानियों को खुस होने की कोई ख़बर मिलेगी नहीं और पाकिस्तानियों के आगे किसी को बचने वाला नहीं है और सुमन गिल है उसके बाद कोहली है उसके बाद केल राहूल वापस आने को वाद कितना बढ़या खेल रहा है तो आप देखते रहे हैं बहुत जल्दीस मैच का निप्टारा हो जाएगा और इंडिया बढ़े अरांग से मैच जीते की तो फ्रे प्रेंस प्लीज सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और बिल आइकान दवाएए और साथ में अपना कमेंट भी दीजिए लाइक भी करिए थैंक्यू भरी मच फिर मैच खतमने बाद वीडियो बनाएंगे थैंक्यू मश्कार